Hello viewers, welcome to cyber octopus. तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरह से जो है आप hacking Lab सेटअप कर सकते हो। Hacking Lab किस तरह से आप सेटअप कर सकते हैं। देखिए, हम पहले ये बता देते हैं। तो Hacking Lab सेटअप करने के लिए आपको जो है पहले VirtualBox की ज़रूरत होगी। VirtualBox क्या है, जैसे कि हम कोई भी जो है अभी हम जो है कोई सिस्टम रन कर रहे हैं, जैसे आप कंप्यूटर ऑन करते हो तो वो जो आप जैसे कि आपका विंडोज़ है या मैक ही ओ एस है, तो वो आपका प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो उसमें क्या है, देखिए hacking के लिए आपको जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम की ज़रूरत होगी, जो कि लिनक्स, काली लिनक्स या फिर Parrot Security Linux आप जो है यूज़ कर सकते हो। लिनक्स का ही ये सब डिस्ट्रीब्यूशन है। देखिए, जैसे कि आपको वाईफाई hacking करना है, वेब एप्लीकेशन पेनिट्रेशन टेस्टिंग भी करना है और पासवर्ड क्रैकिंग भी करना है। तो इस तरह का टूल जो है आपको ब-, इसके लिए क्या करेंगे, अगर आप करने जाओगे तो सबको इंडिविजुअल आपको सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा। तो उसके लिए इस चीज़ से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि एक ही जगह, एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको सारे फंक्शंस दिए रहते हैं, जो कि लिनक्स के डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे काली लिनक्स में सारे पेनिट्रेशन टेस्टिंग के टूल्स आपको वहाँ पर मौजूद होते हैं, जैसे कि बर्पसूट हो गया, जॉन दी रिपर टूल हो गया, एयर क्रैक एनजी टूल हो गया, बहुत सारे टूल्स वहाँ पर आपको अवेलेबल होते हैं। तो हम VirtualBox को डाउनलोड करेंगे। VirtualBox में एक इन्वायरमेंट है जिसमें आप डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ करते हो। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, जो कि ऑपरेट करता है, जैसे आपको विंडोज़ एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसी तरह का लिनक्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो हम विंडोज़ तो यूज़ कर ही नहीं रहे हैं, जो उसी पे तो ओपन किए हैं, लेकिन हम एक और इन्वायरमेंट लेंगे। VirtualBox में आप डिफरेंट डिफरेंट जो है ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ करके कर सकते हो। तो चलिए आप स्टेप को फॉलो करते रहिए, मैं सारे स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड करूंगा। तो आपको न्यू टैब में आपको सर्च करना है VirtualBox, देख सकते हैं सर्च करोगे तो आपको इस तरह से इंटरफेस दिखेगा। आपको ओरेकल वीएम VirtualBox पे आपको क्लिक करना है। आप वीएमवेयर भी इंस्टॉल कर सकते हो, वो भी एक तरह से आपको वर्चुअल, वर्चुअल इन्वायरमेंट देता है। तो देखिए वर्चुअल इन्वायरमेंट का यूज़ करने का ये एक और भी पर्पस होता है क्या, जैसे कि कोई भी आप क्रैक्ड सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो, आप प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम में आपने यूज़ किया सपोज that, तो उसमें क्या होता है, हो सकता है उसके साथ वायरसेस बाइंड हो सकते हैं, तो आप उसे यूज़ करोगे आपके सिस्टम कंप्रोमाइज हो सकते हैं। लेकिन अगर आप VirtualBox में एक ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हो विंडोज़, लेकिन उस पर यूज़ कर रहे हो, उस पर वर्क किए, उस पर जो है आप क्रैक्ड सॉफ्टवेयर रन किए, तो उसमें अगर इफेक्ट करता भी है तो आपका VirtualBox के अंदर है, वो आपके प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम को ख़राब नहीं करेगा, कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो वही वही चीज़ है। जैसे कि एक और एग्जांपल हम आपको बता देते हैं, जैसे कि आपके पास आपके घर है, आपके घर में एक रूम है, तो वो रूम एक उस तरह से मान लेते हैं VirtualBox है, तो उसमें आप कुछ भी करते हो ना तो वो आपके पूरे रूम को जो है पूरे जो है होम को डैमेज नहीं करता, वो रूम तक ही रह जाता है, उसी के अंदर हो सकता, उसको रीसेट भी कर सकते हैं। तो उसी तरह का कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पर VirtualBox में आके आपको यहाँ पर देखें डाउनलोड, आपको लेटेस्ट यहाँ पर वर्जन दिखने को मिलेगा, डाउनलोड VirtualBox 7.0, तो उस पर क्लिक कर देना। यहाँ पर आप देखें क्लिक करने के बाद जो है अगर आप मैक ओएस में यूज़ करना चाहते हो तो मैक ओएस पे क्लिक करोगे, जब आप विंडोज़ के लिए यूज़ करना चाहते हो तो विंडोज़ के लिए आप क्लिक करोगे। तो यहाँ पर आप देखें इस तरह से आपको विंडोज़ के लिए कर सकते हो, लिनक्स डिस्ट्रीब्यूशन जैसे काली लिनक्स हो गया, Parrot Security लिनक्स, उसमें आप VirtualBox यूज़ करना चाहते हो तो आप उस पर क्लिक कर सकते हो। तो मैं विंडोज़ पे कर रहा हूँ तो विंडोज़ पे हम बता रहे हैं, तो विंडोज़ होस्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखें VirtualBox जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पर आप देखें VirtualBox यहाँ पर डाउनलोड होने लगा है। उसके बाद VirtualBox में जो है हम एक ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज़ करेंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करेंगे, जो कि देख सकते हैं लिनक्स का ही डिस्ट्रीब्यूशन है। अगर आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। काली लिनक्स और Parrot Security लिनक्स, ये दोनों ज़्यादा फेमस टूल है जो कि पेनिट्रेशन टेस्टिंग हैकर सबका फेवरेट ओएस कहा जाता है ये सबको, काली लिनक्स और Parrot Security लिनक्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों में से आप कोई भी इंस्टॉल कर यूज कर सकते हो। तो मैं, मैं आपको, अगर आप बिगिनर्स हो तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप जो है ये आप Parrot Security लिनक्स का ही यूज़ करें, Parrot OS का यूज़ करें। किस लिए? क्योंकि यहाँ पर आपको सारे इन्वायरमेंट जो है ना प्री इंस्टॉल मिलते हैं। वहाँ पर आपको काली लिनक्स में आपको काली लिनक्स इससे बेहतर है, लेकिन उसमें जो है ना काली लिनक्स में बहुत सारे टूल्स आपको मौजूद होते हैं Parrot Security लिनक्स के कंपेयर में। लेकिन आपको जो है बिगिनर्स के लिए मैं यही सजेस्ट कर सकता हूँ कि आप Parrot Security लिनक्स का यूज़ करें, आप अच्छे से जो है कमांड को समझें, अंडरस्टैंड करें, टूल को समझें, तब आप जो है काली लिनक्स पे भी मूव कर सकते हो, या फिर आप लिनक्स भी डाउनलोड कर सकते हो। दोनों मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, ये दोनों आप यूज़ कर सकते हो। तो मैं एक बताता हूँ, जैसे Parrot Security लिनक्स पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देखें क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आप देख सकते हो। स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर देखेंगे आपको थ्री एडिशन दिखने, एक तो होम एडिशन दिख रहा है, एक सिक्योरिटी एडिशन दिख रहा है, एक क्लाउड एडिशन दिख रहा है। तो आपको सिक्योरिटी एडिशन पे क्लिक, डाउनलोड पे क्लिक करना है। किस लिए? क्योंकि ये पेनिट्रेशन टेस्टिंग के लिए जो है आप इसी एडिशन का यूज ले सकते हो। ये आपको पेनिट्रेशन टेस्टिंग के लिए का इन्वायरमेंट देगा वहाँ पर। तो डाउनलोड पे क्लिक करना है। ये देखें फोर पॉइंट एट जी बी का है, आपको डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड करना है। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है।
तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो डाउनलोड होना यहाँ पर स्टार्ट होने लगा है। तो अब यहाँ पर काली लिनक्स भी इंस्टॉल कर, काली लिनक्स कैसे इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ आपको न्यू टैब में सर्च करना होगा काली लिनक्स डाउनलोड। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं डाउनलोड प्रोसेस आपको बता देता हूँ, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे बाद में। तो गेट काली लिनक्स पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद इंस्टॉल इंस्टॉलर इमेज या बूटेबल पेन ड्राइव बना रहे हो तो ये भी कर सकते हैं। यहाँ पर इंस्टॉलर इमेज आपको चाहिए। देखिए इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है सिक्सटी फोर बिट का जो है, आपका अगर कंप्यूटर सिस्टम जो है सिक्सटी फोर बिट का है प्रोसेसर, तो आप सिक्सटी फोर बिट पे क्लिक करें। अगर thirty two thirty two bit का है तो थर्टी टू बिट पे क्लिक करें, या सिक्सटी फोर है तो सिक्सटी फोर पे करके यहाँ पर आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक करते ही आप ये जो है ऑपरेटिंग सिस्टम डाउनलोड होने लगेगा। तो यहाँ पर मैं आपको सो ऑल पे दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखें ये आईएसओ फाइल है, ये देखें आप अच्छे से समझ लीजिए, ये डॉट आईएसओ एक्सटेंशन में है, यही एक्सटेंशन होना चाहिए। तो मैं इसे कैंसिल कर देता हूँ क्योंकि मैंने पहले से ही डाउनलोड ये सब किया हुआ है, रखा हुआ है अपने सिस्टम पर। अब देखें ये तीनों तो आपको यहाँ समझ गया, एक Parrot Security लिनक्स लिया, एक हमने काली लिनक्स, दोनों में से आप कोई भी कर सकते हो। और आपका VirtualBox भी आप डाउनलोड हो चुका है। और यहाँ पर मैं आपको देखूँ ये तो और देखें आईएसओ एक्सटेंशन था, यहाँ पर आप देख लें दोनों जो भी आप ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करोगे उसका एक्सटेंशन जो है इमेज फाइल का, तो वो आईएसओ एक्सटेंशन में होगा। एक और जो है आपको बता देते हैं, आपको एक और विंडोज़, आप तो विंडोज़ यूज़ कर ही रहे हो ना, या फिर आप मैक ओएस यूज़ कर भी रहे होगे, तो वो आपका प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम है। आपको एक सेकेंडरी ऑपरेटिंग सिस्टम जो है, जो कि VirtualBox के अंदर आपको डाउनलोड करने पड़ेंगे। ये किस लिए करना पड़ेगा, मैंने जैसे कि आपको बताया था पहले ही कि अगर आप जो है hacking के फील्ड में कदम रख रहे हो तो आप जैसे रिवर्स इंजीनियरिंग करोगे या फिर पेनिट्रेशन टेस्टिंग या कुछ भी एक्स्ट्रा कर रहे हो, तो जैसे कि आपको एक सॉफ्टवेयर ही क्रैक करना है, तो हो सकता है आप क्रैक करने के समय वो जो है उस सॉफ्टवेयर के साथ जैसे ही आप ओपन करेंगे करोगे या कोई क्रैक सॉफ्टवेयर आप यूज़ कर रहे हो तो क्रैक करो, हो सकता है उसके साथ वायरस बाइंड हो तो वो आपके सिस्टम को कंप्रोमाइज कर सकता है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक वर्चुअल इन्वायरमेंट में हम लोग जो है यूज करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम का, विंडोज़ का यूज़ कर सकते हैं, मैक ओएस एक VirtualBox में करेंगे। जैसा कि आपको हमने बताया था, एक रूम, एक आपके घर में एक कमरा है, उसमें एक तरह से समझे वर्चुअल इन्वायरमेंट, आप उससे कुछ भी करते हो आपके होम को कोई इफेक्ट नहीं करता। वही चीज़ यहाँ पर भी है, VirtualBox में होता है तो ये जो है आपका प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम को वो इफेक्ट नहीं करता है। तो यहाँ पर आपको सर्च करना होगा, अगर आप विंडोज़ ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम चाहते हो, आप विंडोज़ 12 भी डाउनलोड कर सकते हो, तो आपको सर्च करना होगा गेट इनटू पीसी, तो इस पर क्लिक करेंगे। तो इस पर क्लिक करने पे आपको जो ऑपरेटिंग सिस्टम पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सारे ही जो है यहाँ पर ढूंढना होगा। थर्टी सेवन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए विंडोज़ टेन प्रो ये सब डाउनलोड कर सकते हो। तो इसका भी इमेज फाइल आप डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर देखें डाउनलोड फुल सेटअप पे है, तो यहाँ पर आपको ये इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरह से रेडी हो जाएगा।
इसे डाउनलोड करेंगे, इसका भी देखिएगा एक्सटेंशन जो है ना आईएसओ एक्सटेंशन होगा। तो यहाँ पर देखें डॉट आईएसओ, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो थोड़ी देर ये टाइम लेगा, उसके बाद जो है डाउनलोड होने लगा। देखेंगे इसकी ये, ये भी दिखा देता हूँ, देखिए डॉट आईएसओ है ना, देख सकते हो आप अच्छे से, ये भी डॉट आईएसओ है इसका एक्सटेंशन, इसका भी एक्सटेंशन जो है डॉट आईएसओ था इसका भी, क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम आप यूज करोगे तो उसका इमेज फाइल डॉट आईएसओ होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको हमने बताया। अब इंस्टॉलेशन प्रोसेस हम देखते हैं किस तरह से हम इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले डाउनलोड में आके हम यहाँ ओरेकल जो है वर्चुअल, VirtualBox का यहाँ पर आप देख सकते हो, तो इसे जो है आपको डबल क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखें, पहले आपको VirtualBox को डाउनलोड करना होगा, अपने इंस्टॉल करना होगा अपने सिस्टम पे। यहाँ पर आप देखें तो यस कर देना है, यस करने के बाद यहाँ नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करना है आपको, और ये यस कर देना है, यस करना है और इंस्टॉल कर देना है। ये कुछ टाइम लेगा और ये आपका जो है virtual Oracle VM VirtualBox जो है आपको इंस्टॉल कर देगा। तो ये लेटेस्ट VirtualBox हमने इंस्टॉल किया, यहाँ पर आप देख सकते हो, और ये जो है इंस्टॉल हो चुका है, ये इंस्टॉल हो चुका है हमारा VirtualBox, जो कि मैं आपको डेस्कटॉप में आके दिखा देता हूँ। हाँ, यहाँ पर आप देखें ओरेकल वीएम VirtualBox जो है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, तो इसे हम ओपन कर लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर VirtualBox जो है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर आपको दिखने के बाद आपको यहाँ पर टूल्स में जाना होगा। टूल्स में जाने के बाद यहाँ पर आप देखें फाइल पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप देखें या मशीन, मशीन पे आप क्लिक करें, यहाँ पर भी आपको ऑप्शन दिख जाएगा यहाँ पर साइड में। और यहाँ पर मशीन पे क्लिक करोगे तो न्यू पे यहाँ पर आएगा, न्यू आएगा, आपको उस पर क्लिक करना। उसके क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखें जो हमने डाउनलोड किया था तीन फाइल, जैसे कि एक तो हमने आपको बताया था Parrot Security लिनक्स का जो है आईएसओ फाइल, यहाँ पर आप देखें ये इस तरह का आपको इमेज बनेगा जो भी आप डाउनलोड करोगे। इसका प्रॉपर्टीज आपको हम दिखा देते हैं। देखिए ये प्रॉपर्टीज में आपको हमने बताया, यहाँ पर आप देखें कि ये क्या है, प्रॉपर्टी में आई I S O file extension है, डिस्क इमेज फाइल आईएसओ। तो यहाँ पर आप देखें आईएसओ है Parrot Security लिनक्स का, और काली लिनक्स का भी आईएसओ होगा, जैसा कि मैं आपको प्रॉपर्टीज में दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखें इसका भी आईएसओ एक्सटेंशन है, और आपका विंडोज 10 जैसा कि आपको हमने बताया था, और इसका भी हम प्रॉपर्टीज में आपको दिखा देते हैं। ये देखें इसका भी एक्सटेंशन आईएसओ है। तो ये आपको आईएसओ एक्सटेंशन में होना ही चाहिए, क्योंकि आप यहाँ पर आप देखें आपको डाउनलोड इसी तरह से करना। आप चलिए हम बताते हैं आपको नेक्स्ट प्रोसेस। तो यहाँ पर आपको नेम में जाना हो, नेम क्या, पहले मैं लिनक्स का ही डिस्ट्रीब्यूशन जो है अपने VirtualBox में इंस्टॉल कर लूँगा। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर लिख देना होगा Parrot OS। अगर पैरोट यूज कर रहे हो तो पैरोट लिख दोगे, अगर आप Parrot OS यहाँ लिख देते हैं। अगर आप काली यूज़ कर रहे हो तो काली लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आईएसओ इमेज क्या है, नॉट सेलेक्टेड, तो यहाँ पर आईएसओ इमेज में आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, यहाँ पर अदर में क्लिक करना होगा। यहाँ पर देखिए अदर में क्लिक करने के बाद आपको, अ, फोल्डर ओपन हो जाएगा, तो आपको डाउनलोड फोल्डर में जाना होगा। जैसे पैरट सिक्योरिटी लिनक्स का जो आप यूज़ करना चाहते हो तो उस पर क्लिक करके ले सकते हैं, या फिर लिनक्स का करना चाहते हो तो लिनक्स पे आप क्लिक करके उसे ले सकते हो। मैं पैरट सिक्योरिटी लिनक्स का करके दिखाता हूँ आपको। अगर लिनक्स का डाउनलोड करना है तो आप लिनक्स का भी कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है आप कौन सा यूज करना चाहते हो। तो आपको यहाँ पर क्लिक करके ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर ओपन कर दिया हमने। अब, अब हमको नेक्स्ट करना है। यहाँ पर आप देखें यहाँ पर क्लिक कर देना। ये करने के बाद जो है आपको नेक्स्ट करना है, तो यहाँ पर नेक्स्ट करें तो Parrot OS 1 कर देता हूँ मैं। नेम आपको यहाँ पर गलती नहीं करना है, यहाँ पर देखें और नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद जो है इसको पूरा बेस मेमोरी हम पूरा दे देते हैं, क्योंकि वो आप पेनिट्रेशन टेस्टिंग करने जा रहे हो तो आपको, आपको अच्छा जीपीयू पावर भी देखिए, जितना अच्छा जीपीयू पावर होगा ना, जब आप dictionary attack brute force attack करोगे तो देख उसका वहाँ पर रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा, जो कि मैं आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देखें मैं फुल कर देता हूँ, हो सकता है आपको अगर आप इतना देना चाहते हो अपने हिसाब से दे सकते हो। तो मैं इसे जो है, अ, नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद जो है आपको यहाँ पर, अ, create a virtual hard disk now, तो यहाँ पर आप देखें फोर एम बी है, तो आप इसे कितना साइज देना चाहते हो, तो यहाँ पर 32 मैं यहाँ रख देता हूँ, थर्टी टू जी बी। तो यहाँ पर आप देखें तो इसे नेक्स्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको फिनिश कर देना। फिनिश करने के बाद जो आपका यहाँ पर आप देखें आपने एक सिस्टम को यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया। आप इसे ओपन करके मैं दिखाता हूँ, Parrot OS 1, तो इसे मैं स्टार्ट पर क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पर देखें स्टार्ट पे मैं क्लिक कर देता हूँ, तो यहाँ पर ये स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखें पावर वीएम अप हो रहा है, ये 100% इसे पावर देगा तो ये, ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखें VirtualBox इन्वायरमेंट में ये ओपन हो चुका है। आप देखें इस तरह से आपको शो होगा, देख सकते हो। आपको ट्राई एंड इंस्टॉल पे, अ, आपको इंटर कर देना होगा। यहाँ पर देखें इस तरह से आपको शो होगा। तो यहाँ पर आप देखें, अ, ये जो है हमारा Parrot OS जो है ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा इमेज फाइल जो है, जो हमने ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ कर रहे हैं, तो ये हमारा ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ।
तो मैं इसे फुल स्क्रीन में आपको दिखाता हूँ, देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप इसके बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हैं। ये देखें हमारा Parrot सिक्योरिटी लिनक्स जो है इंस्टॉल हो चुका है अच्छे से यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है सक्सेसफुल। यहाँ पर हमने इंस्टॉल कर दिया। आप यहाँ पर एप्लीकेशन में जाके यहाँ पर देखें पेन टेस्टिंग के लिए बहुत सारे टूल्स आपको अवेलेबल है। यहाँ पर आप देखें जैसे कि आपने वायरलेस टेस्टिंग है, पासवर्ड अटैक है, मेंटेनिंग एक्सेस है, सारे का यूज़ करके यहाँ पर हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पर आप देखें तो आपका यही लैब सेटअप हो चुका है लिनक्स का। यहाँ पर आप पेनिट्रेशन टेस्टिंग आप कर सकते हो। यहाँ पर आप देखें अब जो होता है, अगर आप यहाँ पर यूएसबी या डिवाइस कनेक्ट करोगे तो आपको डायरेक्ट नहीं लेगा। हाँ, आपको यहाँ पर देखें माउस का एक सिंबल बन रहा है ना, तो आपको उस पर क्लियर राइट क्लिक करना है। और जो भी आप जैसे कि एक यहाँ पर लगाओगे, यहाँ पर कनेक्ट करोगे यूएसबी, तो आपको वहाँ पर टिक करना होगा, तो यहाँ पर ये लेगा। तो यहाँ पर आप देखें जैसे एक्सटर्नल wifi adapter ही आप लगाओगे तो यहाँ पर आपको आ, क्लिक करना होगा तभी लेगा। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ, जैसे कि मैं एक डिवाइस जो है इसके साथ कनेक्ट करता हूँ, एक अपने जैसे कि मैं यहाँ पर एक यूएसबी को कनेक्ट कर रहा हूँ, तो ये अभी नहीं लेगा। जैसे मैं कनेक्ट किया ना तो नहीं लिया। तो यहाँ पर मैं फिर से ये यूएसबी यहाँ पर छोटा सा आइकन जो बना है उस पर राइट क्लिक कर रहा हूँ, तो यहाँ पर हम इसे जो है क्लिक करेंगे तो ये ले लेगा। तो यहाँ पर आपको जैसे कि एग्जांपल दिखाते हैं, तो आपको यहाँ पर पहले एक यूएसबी को कनेक्ट करना है और यहाँ पर कनेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये माउस पे आप जो है जो एक यूएसबी का आइकन है तो उस पर जाके आपको राइट क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखें सैनडिस्क अल्ट्रा पे आपको यहाँ पर जो भी आपका नेम होगा उसका यूएसबी का, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करते ही यहाँ पर ये ले लेगा उस पर आपका। यहाँ पर आप देख लें करके, तो इस तरह से ये आप मैंने इन्वायरमेंट सेटअप कर दिया। अब जो है आपको यहाँ पर एक मैं विंडोज़ भी आपको सेटअप करके दिखा देता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर VirtualBox में आपको वापस आना है। यहाँ पर आप देखें टूल्स में जाएंगे, तो टूल्स में जाने के बाद जो है मशीन में आप क्लिक करोगे और यहाँ पर न्यू है, न्यू पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप अच्छे से देखें, न्यू पे क्लिक करोगे फिर आपको यहाँ पर विंडोज़ टेन यहाँ पर आप कर सकते हो, जो भी आप विंडोज़ के विंडोज़ टेन विंडोज़ टेन आप यहाँ पर क्लिक किया और आप आईएसओ इमेज आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देखें वही आप विंडोज़ के लिए विंडोज़ आईएसओ को चूज़ करें, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो विंडोज़ टेन यहाँ पर आप ले सकते हो विंडोज़ का आईएसओ इमेज। और यहाँ पर आप देखें स्किप अनअटेंड अनअटेंड इंस्टॉलेशन पे क्लिक कर देना है यहाँ पर, तो आपको फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
विंडोज़ यहाँ पर मैं थोड़ा नेम में आपको सही कर लेना है, क्योंकि अगर सेम नेम नहीं होना चाहिए जो आप पहले ने, तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर यहाँ पर प्रोसेसर आपको दे देना कितना देना चाहते हो और यहाँ पर बेस मेमोरी कितना देना चाहते हो, तो नेक्स्ट करना है। आपको यहाँ पर देख रहा है वर्चुअल डिस्क कितना रखना चाहते हो, पचास जी बी, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर दे सकते हैं और फिनिश कर दें। आपका ये जो है विंडोज़ भी आपका रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर आप देखें विंडोज़ का भी यहाँ पर ये हो गया और विंडोज़ इन्वायरमेंट, तो आपको स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर स्टार्ट पे आप क्लिक करोगे तो ये जो है वर्चुअल इन्वायरमेंट में आप VirtualBox में इसे विंडोज़ को भी आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है, यहाँ पर आप देखें पावरिंग वीएम अप ये होगा और उसके बाद जो है स्टार्ट ये हो, हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे जिस जिस तरह Parrot Security लिनक्स इस तरह खुला तो है ना, यहाँ इसी तरह का ये जो है, मैं इसे कट कर देता हूँ Parrot Security लिनक्स का आपको। देखिए यहाँ पर कट करोगे ना जब आप, तो यहाँ अगर सेव द मशीन स्टेट पे क्लिक करेंगे तो आप जो भी चीज़ डाउनलोड किए रहेंगे तो वो एज इट इज़ सेव ही रहेगा। अगर आप पावर ऑफ द मशीन कर देते हो तो वो जो भी आप डाउनलोड किए रहोगे ना VirtualBox के इसमें, तो वो डिलीट हो जाते हैं। तो ये चीज़ देख लें आप, समझ लें, तो वो आप अपने हिसाब से करके देख लो कि। तो इसे मैं पावर ऑफ कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए विंडोज़ टेन जो है मेरा यहाँ पर ओपन हो चुका है। आप यहाँ पर विंडोज़ जैसे कि आप सेटअप करते हो ना, यहाँ पर इंग्लिश ये सब, तो यहाँ पर इस तरह से आप इसके इंस्टॉल करके सेटअप कर सकते हो विंडोज़ टेन। तो ये क्या हो गया देखिए, अब मैं ये बता रहा हूँ, ये जो है हमारा जिसे मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, ये मेरा प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब ये जो इस पे यूज़ करूँगा तो ये मेरा सेकेंडरी ऑपरेटिंग सिस्टम जो कि वर्चुअल इन्वायरमेंट है। तो home Windows ten home next कर देना है आपको। यहाँ पर आप देखें I accept the licence term, next click कर देना है। यहाँ पर custom install Windows only advance पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखें फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है आपको। यहाँ पर आप देखें ये हंड्रेड परसेंट जो है आपको कॉपी करके जो है इन्वायरमेंट सेटअप कर देगा यहाँ सक्सेसफुल। तो आपको इस तरह से सेटअप कर लेना। तो ये हमारा वर्चुअल इन्वायरमेंट में विंडोज़ आप यूज़ कर सकते हो और ये हमारा प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो आप कभी भी कोई भी क्रैक्ड सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो या फिर कोई रैट यूज़ कर रहे हो, जिसमें आपको क्या रैट यूज़ करोगे ना, रिमोटली एक्सेस ट्रोजन स्पाई करने के लिए स्पाई नोट हो गया, एट एट रैट हो गया, रिवेंज रैट है, ये सब यूज़ करोगे तो आपको विंडोज़ डिफेंडर ऑफ करना ही पड़ेगा, एंटीवायरस को डिसेबल करना ही पड़ेगा। इसलिए मैं बोलता हूँ आप जो है एक सेकेंडरी ऑपरेटिंग सिस्टम।